स्वामी रामदेव ने आदरणीय श्री अंबेडकर साहब से लेकर के बहुजन समाज के लोगों का अपमान किया। पहली बात तो यह है कि मैंने आदरणीय श्री अंबेडकर जी से लेकर के, ज्योतिबा फूले से लेकर के, सावित्रीबाई जी से लेकर के, संत रैदास जी से लेकर के और महर्षि वाल्मीकि जी तक सब महापुरुषों को सदा सम्मान दिया है। पूरे पतंजलि योग पीठ में इन सब महापुरुषों के चित्र लगाए हुए हैं और इनका पवित्र चरित्र मैं सबको सुनाता हूँ। और पतंजलि योग पीठ के अलग अलग सेवा प्रकल्पों के प्रमुख पदों पर बहुजन समाज के कार्यकर्ताओं से लेकर के और बहुजन समाज के सन्यासी मैंने बनाए और उनको पतंजलि योगपीठ में बड़े उत्तरदायित्वों पर मैंने लगाया है। और मैं कभी भी महापुरुषों को जाति के आधार पर नहीं बांटता। मैं अंबेडकर जी को, ज्योतिबा फुले जी को, सावित्रीबाई जी को, संत रैदास जी को और महर्षि वाल्मीकि जी को केवल बहुजन समाज का नहीं मानता, मैं पूरे भारत का उनको महापुरुष और आदर्श मानता हूं। मैंने पेरियार जी को भी कभी भी वैचारिक आतंकवादी नहीं कहा। हाँ, मैंने ये जरूर कहा है कि पेरियार जी के जो अनुयायी हैं वो वैचारिक का आतंकवाद फैला रहे हैं। और आप पेरियार जी को जब पढ़ते हैं तब देखते हैं वो कहते हैं राम, कृष्ण, सीता ये दुष्चरित्र थे, ऋषि मुनियों ने दुराचार किया, व्यभिचार किया। इस तरह की के झूठे आरोप अपने महापुरुषों पर लगाना ये तो एक सरासर अपने ही पूर्वजों का।